Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ Ranjana. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी, क्रंची लच्छा पराठे की recipe. तो ये है lachha paratha जिसे बनाया है घर पे। आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे कितने अच्छे बने हैं, इसके लेयर्स कितने बढ़िया आए हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत इजी है इसकी recipe. आप एनी टाइम घर पे बनाइए, ये बहुत ही पसंद आएगा सबको। तो आज मैं इसी की recipe आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपको पसंद आए recipe और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए हम बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको आटा गूँथ के तैयार करना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया एक कप आटा, उसमें दो से तीन चुटकी आप डाल लीजिए नमक। बहुत ही कम क्वांटिटी में नमक डालें। एक से डेढ़ चम्मच आपको लेना है कोई भी कुकिंग ऑयल जिसे आप यूज़ करते हो रेगुलर। इसे अच्छे से मिला लें नमक और तेल को आटे में। नमक बहुत ही हल्का यूज़ करना है आपको। और इसे अच्छे से आटे में मिला के थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप बिल्कुल नर्म रोटी की तरह आटे को गूंथ लें। तो देखिए यहाँ पे हमारा आटा तैयार है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने इसे अच्छे से गूँथ लिया है। ये आटा बिल्कुल रेडी है पराठे बनाने के लिए। तो अब हम पराठे को बेल के तैयार करेंगे। मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँगी कि किस तरह से आप बेलें और कट करें उसे, ताकि बहुत ही अच्छे से लेयर आए पराठे में। तो आपको एक रोटी से थोड़ी बड़ी लोई लेना है और डस्टिंग करके इसे बेलना है। आप इसे अच्छे से बेल लें बड़ी रोटी के बराबर। ये देखिए इस तरह से आप रोटी बेल के तैयार कर लें लोई से। फिर इसमें आपको लगाना है तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करिए या फिर घी यूज़ करिए, ये आपके अकॉर्डिंग है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और तेल को बहुत ही अच्छे से आपको लगा लेना है पूरे रोटी के ऊपर। थोड़ा सा सूखा आटा लेके आपको इस पर डस्टिंग करनी है। तो ये देखिए इस तरह से सूखा आटा लेके आप ऊपर से स्प्रिंकल आउट करेंगे तो बहुत ही अच्छे से इसके लेयर अलग-अलग हो जाते हैं। तो थोड़ा सा इसे हाथ से मिला लें सूखे आटे को और इस तरह से एक चाकू की हेल्प से आप पतले पतले शेप में इस काट लें। ये देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया है पराठे को। तो इसी तरह से आपको पतले पतले स्ट्रिप में काट लेना है पूरी रोटी को। और ये देखिए यहाँ पे कट हो गया है। और अब आपको इसे अच्छे से नीचे से छुड़ाकर पूरी स्ट्रिप को इस तरह से एक साथ ले लेना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से आप पूरी स्ट्रिप को एक साथ मिला लें और थोड़ा सा तेल फिर से ऊपर से लगा लें और ये बिल्कुल इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब आप इसको रोल करके लोई बना लें। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इस तरह से हाथों में रोल करते हुए इसे गोल लोई की तरह तैयार कर लें। तो ये देखिए हमारा लोई तैयार हो गया है। आपको अगर पराठे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो पहले से इस तरह से लोइयाँ तैयार करके रख लें और इसे आप एक साथ बेल के बाद में सेक सकते हैं, या फिर कोई गेस्ट आने वाले हो तो इस तरह से लोई आप तैयार करके रख सकते हैं पहले से ही। और फिर गर्मा गर्म पराठे सेक सकते हैं। अब पराठे को मैं फैलाना बताऊँगी तो इसे आप हाथों की सहायता से, उंगलियों के हेल्प से बड़ा कर सकते हैं और फिर हल्के हाथों से बेलन से भी आप इसे बड़ा कर सकते हैं। तो अब हमें इसे सेक लेना है। पराठा सेकने के लिए आप गैस पे चढ़ा लें तवे को और बहुत ही अच्छे से गर्म होने दें पहले। जब तवा गर्म हो जाए फिर इसमें डालें पराठे को और दोनों तरफ़ से बिल्कुल अच्छे से सेक लें मीडियम फ्लेम पे। तो एक तरफ़ से जब सेक जाए तो उसे पलट लें और दूसरी तरफ़ से भी इसे अच्छे से सेक लें। तो यहाँ पे देखिए पराठा बहुत ही अच्छे से सेक रहा है। दोनों तरफ़ से ये अच्छा गुलाबी होने लगा है। फिर अब जब इतना सिक जाए तो इसमें मिला लें आप घी, बटर या जो भी आप ऑयल यूज़ करते हो पराठा बनाने के लिए उसे आप लगा लें। और इस तरह से थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा के इसे बिल्कुल अच्छा क्रिस्पी करारी सेक लें। तो यहाँ पे देखिए पराठा बहुत ही अच्छे से बिल्कुल पिंक कलर के, गोल्डन कलर के सिक गया है और इसके लेयर्स भी बाहर आने लगे हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ इसके लेयर्स। जिस तरह से पराठे सिकते हैं लेयर्स इसके खुद ही अपने आप बाहर निकलने लगते हैं। तो पराठा हमारा यहाँ तैयार हो गया है। इसे बाहर निकाल के थोड़ा सा हाथों से दबा के क्रश कर लीजिए, जिससे बहुत ही अच्छे से इसके लेयर खुल जाते हैं। और ये पराठा देखिए कितना टेस्टी, क्रंची और क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, घर पर बनाइए इस गेहूँ के आटे के पराठे को और इन्जॉय करिए। हेल्थ के साथ साथ टेस्टी भी बहुत ही लगते हैं ये फ्रेंड्स। मुझे बताइए कमेंट करके आपको कैसी लगी रेसिपी। मिलती हूँ मैं आपके साथ अपने नए।